आज का हमारा वीडियो होगा बेसिक ऑफ ईसीजी के रिलेटेड। तो चलिए शुरू करते हैं प्रिंसिपल ऑफ ईसीजी से। प्रिंसिपल ऑफ ईसीजी बेसिकली ऐसा कह रहा है कि जब भी आपका इलेक्ट्रोड टूवर्ड्स मूव करेगा, यानी नेगेटिव से आप पॉजिटिव की साइड जाते हो तो क्या होगा, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन। और जब भी आप पॉजिटिव से नेगेटिव जाते हो तो क्या होता है, नेगेटिव डिफ्लेक्शन। और आप इस वे में भी देख सकते हो कि डीपोलराइजेशन टूवर्ड्स इलेक्ट्रोड हो रहा है तो हमारा पॉजिटिव डिफ्लेक्शन आएगा। जब हमारा डीपोलराइजेशन अवे हो रहा है यानी टूवर्ड्स इलेक्ट्रोड नहीं हो रहा तो हमारा नेगेटिव डिफ्लेक्शन आएगा। ठीक है, अभी ये डीपोलराइजेशन क्या है, डीपोलराइजेशन यानी कॉन्ट्रैक्शन होता है और रिपोलराइजेशन रिलैक्सेशन होता है। तो प्रिंसिपल ऑफ ईसीजी क्या कहता है कि जब भी आप नेगेटिव से पॉजिटिव जाते हो तब ईसीजी हमारा कहाँ रिकॉर्ड होगा, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन में। और जब भी आप पॉजिटिव से नेगेटिव जाते हो तो पॉजिटिव, यहाँ पिक्चर में प्रॉब्लम है कि आप पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हो तो हमारा क्या होगा, नेगेटिव डिफ्लेक्शन, यानी ईसीजी अब हमको क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स नेगेटिव में दिखेगा। ठीक है, अभी हम बात करते हैं कि हम पढ़ लेते हैं when a current depolarization and travels towards the electrode, it's recorded as a positive deflection, and when it moves away from electrodes, it appears as a negative deflection. Okay, जब भी हमारा करंट नेगेटिव से पॉजिटिव ट्रैवल करेगा तो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन, और जब भी पॉजिटिव से नेगेटिव ट्रैवल करेगा तो नेगेटिव डिफ्लेक्शन। अभी हमको पी वेव क्या सजेस्ट करती है, पी वेव क्या सजेस्ट करती है, एट्रियल डीपोलराइजेशन सजेस्ट करती है। पी वेव क्या सजेस्ट करती है, एट्रियल डीपोलराइजेशन यानी एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन। ये क्यूआरएस वेव क्या रिप्रेजेंट करती है हमको, क्यूआरएस वेव हमको रिप्रेजेंट करती है वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन यानी वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन। अभी ये टी वेव क्या रिप्रेजेंट करती है अपने को, वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन यानी वेंट्रिकल्स का रिलैक्सेशन रिप्रेजेंट करती है। आपने सबने ग्राफ पेपर देखा ही होगा, आपने छोटे क्लास में मैथ्स में पढ़ा होगा।
तो बस ऐसा ही ईसीजी का है, हम कैसे ईसीजी को पढ़ते हैं उसके बारे में हम लोग थोड़ा बेसिक जान लेते हैं। मैंने यहाँ से एक बॉक्स लिया है, यहाँ से मैंने ये बॉक्स लिया है, उसको मैंने इधर मैग्नीफाई किया है, ठीक है। अभी 5 छोटे स्क्वायर को मैं मिला देता हूँ, ये याद रखना, 5 छोटे स्क्वायर को मिला देता हूं तो क्या बन जाता है, एक बड़ा बॉक्स बन जाता है। वो इलेक्ट्रो यानी एक वेव, यानी ये वेव को, यानी इतना सा पार्ट हमको ये 5 बॉक्स में 0.2 सेकेंड में हमारे ईसीजी में रिकॉर्ड हो जाता है। यानी ये मैं लाइन खींच रहा हूँ तो ये लाइन को ट्रैवल होने में कितना टाइम लगता है, सिर्फ 0.2 सेकेंड। और ये यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल करने में उसको कितना टाइम लगता है, 0.4 सेकेंड का टाइम लगता है। कितना, 0.4 सेकेंड का। तो बस ये यही रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये सारा 0.4 0.4 सेकेंड है, यानी ईसीजी को ये छोटे बॉक्स में से ट्रैवल होने में सिर्फ 0.4 सेकेंड का टाइम लगता है, और ये 5 बड़े स्क्वायर में से ट्रैवल होने में कितना टाइम लगता है, 0.2 सेकेंड। 0.04 सेकेंड ईसीजी को कहाँ लगता है, ये छोटे बॉक्स में से ट्रैवल होने को, ठीक है। अभी हम इससे ईसीजी को हम ये बता, ईसीजी से हम ये टाइम रिप्रेजेंट करता है 0.4 सेकेंड, 0.5 सेकेंड। अभी इसका एवरेज ड्यूरेशन पी वेव का 2.5 सेकेंड है, यानी 2.5 स्क्वायर्स ये ईसीजी पी वेव लेती है हमारी। कितना स्क्वायर लेती है ईसीजी, 2.5 स्क्वायर। अभी ये पी वेव बड़ा हो गया या छोटा हो गया तो हमें पता चल सकता है ना हार्ट में क्या एबनॉर्मेलिटी हुई या नहीं हुई। ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स हमारा लेस देन 3 स्मॉल स्क्वायर या 3 स्क्वायर का होता है। अभी ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बड़ा हो जाता है तो वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो जाता है, ठीक है। तो ये सारे हम लोग ईसीजी के प्रिडिक्शन से हम पता चल सकता है। मैं आपको वापस समझा देता हूँ पूरा, क्योंकि ये बहुत ही कंसेप्चुअल पार्ट है और इससे ही मैक्सिमम क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो मेरे को 2 मिनट दे दीजिए सिर्फ। हाँ, पी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा एट्रियल डीपोलराइजेशन, यानी एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। ये क्या रिप्रेजेंट करता है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या होता है, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन होता है, यानी वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन। टी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है, वेंट्रिकुलर का रिलैक्सेशन, यानी वेंट्रिकुलर अपने रिलैक्स स्टेट में है। अभी ये बड़ा सा बॉक्स है, यानी इसको मैंने ये बॉक्स को मैंने इधर मैग्नीफाई किया है। तो हम लोग ये चीज याद रखना, ये 5 छोटे स्क्वायर को मिला देते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, एक बड़ा बॉक्स बन जाता है। ये याद रखना, combination of 5 small square is equals to 1 large box. अभी ये एक बड़ा स्क्वायर को कितना टाइम लगता है ट्रैवल होने में, यानी ये वेव आई, इसको यहाँ से ट्रैवल होने में कितना टाइम लगता है एक बड़े स्क्वायर में से, 0.2 सेकेंड का टाइम लेती है। अभी ये छोटे स्क्वायर में से इधर से इधर जाने में कितना टाइम लेती है, 0.04 सेकेंड टाइम लेती है। ये वेव 0.04 सेकेंड टाइम लेती है, ठीक है। 0.04 सेकेंड ये टाइम लेती है छोटे स्क्वायर में से ट्रैवल होने को, और बड़े 5 स्क्वायर में से ट्रैवल होने, यानी 5 स्क्वायर को मिला के एक बड़ा बॉक्स बनता है, और बड़े बॉक्स में से ट्रैवल होने में कितना टाइम लगता है, 0.2 सेकेंड। अभी ये मैं सारे 5 स्क्वायर को मिला देता हूँ, ये सारे 5 स्क्वायर बड़े यानी ये सारे 5 स्क्वायर बना दिए तो हर एक का एक बॉक्स हो गया, इधर का भी एक बॉक्स, इधर का भी एक बॉक्स, इधर का भी एक बॉक्स और इधर का भी एक बॉक्स। अभी ये सारे को मिला के मैं देखने जाऊं यानी 5 कितना टाइम ले होता है, तो हमारे सारे 5 बॉक्स में से 1 सेकेंड में वेव ट्रांसफर होती है। यानी एक साथ इधर से भी जा रही है वेव, इधर से भी जा रही है, इधर से भी जा रही है, इधर से भी जा रही है, ये साथ में सारे में जा रही है, तो कितना टाइम लेता है एक बॉक्स, यानी combination of 5 large square takes 0.1 second to travel. अभी हमारा ईसीजी कितनी, 25 मिली सेकेंड की स्पीड पे हमारा ईसीजी रिकॉर्ड होता है। ईसीजी हमारा कितना, 25 मिली सेकेंड के स्पीड पे हमारा ईसीजी रिकॉर्ड होता है, ठीक है। अभी हम पी वेव की बात कर लेते हैं। पी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है, जैसे मैंने आपको बता दिया एट्रियल डीपोलराइजेशन। अभी एट्रिया को डीपोलराइजेशन करने का सिग्नल कहाँ से आता है, ऐसे नोड से। हमारी बॉडी में आपको हार्ट के सिग्नलिंग, मैं ऐसा मान लेता हूँ कि आपको हमारे हार्ट का सिग्नलिंग पता है कैसे ट्रैवल करता है। चलिए मैं एक बार और बता देता हूँ। ऐसे नोड होता है, ऐसे नोड हमारा पेसमेकर भी हम उसको बोलते हैं क्योंकि हमारी हार्ट की बीट्स वही रेगुलेट करता है ऐसे नोड। फिर एवी नोड है, फिर हमारा बंडल ऑफ his है और फिर परकिंजे फाइबर्स है। ये हमारा सिग्नलिंग पाथवे है ऑफ हार्ट का, ठीक है। अभी ऐसे नोड अपने को सिग्नल देता है कि एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करने का, ठीक है। एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करने का सिग्नल कौन देता है, हमारा ऐसे नोड देता है सिग्नल एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। और पी वेव क्या रिप्रेजेंट करती है, एट्रियल डीपोलराइजेशन, ठीक है।
Initiated by atrial depolarization, located in the right atrium and at right atrium get depolarization। पहले हमारा कौन सा हाफ यानी ये आप देखो, एक स्मॉल स्क्वायर, दो स्मॉल स्क्वायर और तीन स्मॉल स्क्वायर इसने लिया, यानी ये तीसरा भी पूरा नहीं लिया। तो इसने क्या किया, लेस देन 3 स्मॉल स्क्वायर, तो हमारा एक स्मॉल स्क्वायर में से ट्रांसफर होने में कितना लेता था, 0.4 सेकेंड, तो मल्टीप्लाई बाय 3 कर दो तो हमारा कितना आ गया, 0.12 सेकेंड। हमारे हेल्दी, हमारा जो ईसीजी होता है, जो पी वेव कितना लेता है, 0.12 सेकेंड लेता है एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करने में। और इसकी हाइट कितनी है, 2.5 स्मॉल स्क्वायर हाइट है इसकी, पी वेव की क्या है हाइट। अभी इसमें कुछ भी चेंज होगा तो हमारी पी यानी एट्रिया में डिफेक्ट है, एट्रिया के डीपोलराइजेशन में डिफेक्ट है। अभी इसका टाइम ज्यादा लगेगा, less than 3 small square, less than 3 small square हमारा हेल्दी हार्ट कहला सकता है, यानी एट्रिया नॉर्मल फंक्शन कर रहे हैं और उसकी जो हाइट है वो 2.5। अभी देखो इसमें कुछ भी चेंज हो गया, विड्थ में और हाइट में कुछ भी चेंज हुआ तो समझ लेना हमारे एट्रिया के डीपोलराइजेशन में कोई दिक्कत है। इसलिए ये चीज आप ध्यान से कर लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है, ठीक है। देखो इधर हमने 3 स्मॉल स्क्वायर इसकी क्या लिखी है, विड्थ लिखी है, और 2.5 स्मॉल स्क्वायर क्या है, इसकी हाइट है, ठीक है। हमारा पहले को क्या डीपोलराइजेशन होगा, राइट एट्रियम डीपोलराइजेशन होगा, फिर सेकेंड हाफ में क्या डीपोलराइजेशन होगा, लेफ्ट एट्रियल डीपोलराइजेशन होगी। अभी पीआर इंटरवल किसको बोलते हैं हम लोग, स्टार्टिंग ऑफ पी वेव यानी एट्रियल पोलराइजेशन से एंड ऑफ यानी beginning of the QRS interval यानी वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, हम इसको पीआर इंटरवल बोलते हैं। यानी starting of atrial polarization to the end of atrial ventricular depolarization ऐसा बोल सकते हैं हम, ठीक है। क्या है PR interval, starting of atrial depolarization to the start of ventricular depolarization को हम पीआर इंटरवल बोलते हैं, ठीक है। Represents the time beginning of the atrial depolarization to start atrial To start of ventricular depolarization, ठीक है। वो उसमें हमारा एवी, तो वो हमारा पीआर इंटरवल कितना होता है, 3 to 5 small square होता है हमारा। तो इसमें देखो हमारे पीआर इंटरवल में कुछ भी चेंज आया, यानी 6 स्मॉल स्क्वायर हो गए या फिर 2 स्मॉल स्क्वायर हो गए, या कुछ भी चेंज आता है पीआर इंटरवल में, तो हमारा हार्ट ब्लॉक की कंडीशन हो सकती है। बहुत सारे डिजीज हो सकते हैं, but one of the cause क्या है, हार्ट ब्लॉक है। और हार्ट ब्लॉक के भी बहुत सारे टाइप है, टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4, यानी बहुत सारे टाइप है। तो हम लोग इस वीडियो में बेसिक की बात कर रहे हैं तो हम उस पर ही स्टिक रहते हैं। यानी पीआर इंटरवल हमारा कितना होता है, 3 to 5 small square, ठीक है। अभी इसको हम दूसरे वे में भी बोल सकते हैं कि 5 स्मॉल स्क्वायर को हम क्या बोलते हैं, 1 बिग बॉक्स। तो 1 बिग बॉक्स को कितना टाइम लगता है ट्रैवल होने में, तो 0.2 सेकेंड का टाइम लगता है। अभी पीआर इंटरवल में कुछ भी चेंज आता है या ईसीजी में दिखता है अपने को, तो क्या मानने का, हार्ट ब्लॉक की कंडीशन है। ऐसी मैनी कंडीशन है। यानी ये नॉर्मल इंडिविजुअल में हमारा पीआर इंटरवल आप ईसीजी निकलवाओगे, आपको कोई डिजीज नहीं है, कुछ नहीं है, तो आपका 3 to 5 small square होना चाहिए, ठीक है। अभी क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या है, हमने पहले ही बात कर ली है, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन यानी वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। ये कितना टाइम लेता है, लेस देन 3 स्मॉल स्क्वायर। ये कितना टाइम लेता है, लेस देन 3 स्मॉल स्क्वायर। अभी क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बड़ा हो जाएगा, यानी मोर देन 3 स्क्वायर लेगा, तो वेंट्रिकुलर ट्रैकीकार्डिया हो सकता है, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन हो सकता है, टॉर्सेडी पॉइंट हो सकता है, आपके बॉडी में एक्सेस पोटेशियम आयन हो गए तो हो सकता है, बंडल ब्रांच हो सकता है, यानी बहुत कुछ हो सकता है। आपके क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स में चेंज आप देख सकते हो तो, ठीक है। तो हमारा नॉर्मल एवरेज ड्यूरेशन क्या होता है क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स का, वो का हमारा वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन यानी वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन, वो हमारा नॉर्मल हार्ट में कितना होता है, लेस देन 3 स्मॉल स्क्वायर। यानी ये बड़ा हो गया, यानी 3 स्क्वायर से बड़ा हो गया तो क्या हो गया, हाइपरकैलेमिया, बंडल ब्रांच ब्लॉक और बहुत कुछ हो सकता है। अभी ये हम पीआर सेगमेंट किसको बोलते हैं, पीआर सेगमेंट हम उसको बोलते हैं the end of atrial depolarization to the start of ventricular depolarization, यानी एट्रिया का एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्शन खत्म कर लिया और वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होने के बीच में जो छोटा सा गैप होता है हम उसको पीआर सेगमेंट बोलते हैं। एसटी सेगमेंट किसको बोलते हैं? एंड ऑफ वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन, यानी वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो गया, अभी वेंट्रिकल रिलैक्स होने जा रहा है, उसके बीच में यानी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के बीच में जो टाइम होता है हम उसको क्या बोलते हैं? एसटी सेगमेंट बोलते हैं। और क्यूटी इंटरवल किसे बोलते हैं? Start of ventricular depolarization to end of ventricular repolarization, यानी हमारा वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होने से हमारा वेंट्रिकुलर का रिलैक्सेशन होने तक, कॉन्ट्रैक्शन वेंट्रिकुलर का कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होने से और हमारा वेंट्रिकुलर का रिलैक्सेशन होने तक हम क्या बोलते हैं? क्यूटी इंटरवल बोलते हैं। वापस समझा देता हूँ, एट्रियल डीपोलराइजेशन का एंड और वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन का स्टार्टिंग, उसको हम क्या बोलते हैं? PR segment. ST segment किसे बोलते हैं? वेंट्रिकुलर का डीपोलराइजेशन और स्टार्ट ऑफ वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन यानी रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल, उन दोनों के बीच में छोटा सा गैप होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? एसटी सेगमेंट बोलते हैं। ठीक है, अभी क्यूटी इंटरवल में कुछ भी चेंज आता है तो भी हमारी बॉडी में डिजीज कंडीशन हो सकती है। ठीक है, अब हम अभी देखेंगे क्या होता है, प्रोलोंगेशन कम हो जाना क्या होता है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में जब डिजीज पैथोलॉजी का कंडक्ट करेंगे उसमें हम सारी बात करेंगे। बट अभी आप ये चीज याद रखना, कितना टाइम लेता है, कितना स्क्वायर्स नॉर्मल है, उस पे ही मैक्सिमम क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, एसटी सेगमेंट, एसटी सेगमेंट क्या है? End of ventricular repolarization, depolarization and the beginning of ventricular repolarization. आज पता नहीं क्या हो रहा है मेरे लैपटॉप के साथ। The average duration of ST segment is less than 2 to 3 small square, यानी ये याद रखना ST segment 2 to 3 small square से लेस होता है। ST segment is an isoelectric line at lies at same level of PR interval, यानी ये दोनों आइसोइलेक्ट्रिक लाइन, यानी हम किसे बोलते हैं ECG में स्ट्रेट लाइन को हम आइसोइलेक्ट्रिक लाइन बोलते हैं। आइसोइलेक्ट्रिक लाइन किसे बोलते हैं? स्ट्रेट लाइन को ECG में हम आइसोइलेक्ट्रिक लाइन बोलते हैं। वो यानी ये लाइन ऐसा कहना चाहती है PR interval और ST segment यानी PR segment और ST segment दोनों क्या है, सेम है, यानी एक ही लेवल पे लाई करते हैं। एलिवेशन और depression of ST segment by 1 mm और more measured at J point, यानी ये जो पॉइंट है हमारा, यहाँ से ST segment नीचे आएगा, कुछ एबनॉर्मलिटीज होगी, या फिर यहाँ से कुछ ऊपर जाएगा। तो ये हम कहाँ से मेजर करते हैं, जे पॉइंट से मेजर करते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, जे पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। ST elevation is highly specific if present in two or more contiguous lead in setting of acute myocardial infarction। यानी ये ऐसा कह रहा है कि ये हमारा जो जे पॉइंट है, इससे हमारा ST segment क्या हो गया, ये नॉर्मल था बट एलिवेट हो गया, तो ST segment का एलिवेशन मोस्टली क्या करता है, मायोकार्डियल इंफार्क्शन देखने को मिलता है। ST segment में कुछ भी चेंज होता है तो हम क्या देख सकते हैं, acute myocardial infarction. ST segment में एलिवेशन हो जाना तो हम क्या देखते हैं, एक्यूट मायोकार्डियल इंफार्क्शन। ये हम पैथोलॉजी के पोर्शन जब पढ़ेंगे तब हम अच्छे से इसको पूरा डिस्कस करेंगे। टी वेव हमने अभी तक बोल दिया है, वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन। क्यूटी इंटरवल की भी हमने बात कर ली है। It represent all the start of depolarization to the end of ventricular repolarization. हमारा जनरल क्यूटी इंटरवल कितना होता है, लेस देन 440, 400 to 440 milli second होता है, ठीक है। अभी हमारा क्यूटी इंटरवल में कुछ भी चेंज आता है तो वेंट्रिकुलर एरिथमिया, यानी जो एरिथमिया हम कब टर्म यूज करते हैं, जब हम हार्ट की रिदम में कुछ चेंज होना, यानी बढ़ जाना, कम होना, ऐसा कुछ भी होना हार्ट की रिदम में, तो हम उसको क्या बोलते हैं, एरिथमिया बोलते हैं। अभी आपके लिए हम लोग एक चीज बना देते हैं कि पूरा समरी जैसा, हमारा एक स्मॉल स्क्वायर में से और कितना टाइम होता है वेव को ट्रैवल होने में, 0.4 सेकेंड, ठीक है। बड़े स्क्वायर में से ट्रैवल होने में कितना टाइम लगता है, 0.2 सेकेंड, ठीक है। 5 बड़े स्क्वायर में से कितना टाइम लगता है उसको ट्रैवल होने में, 1 सेकेंड का। और एक बड़ा स्क्वायर किससे बनता है, 5 छोटे स्क्वायर से बनता है, ठीक है। 5 छोटे स्क्वायर से एक बड़ा स्क्वायर बनता है, उसको कितना टाइम लगता है, 0.2 सेकेंड। अभी हमने पी वेव की बात की, तो पी वेव में क्या नॉर्मल कितनी होती है उसकी विड्थ, 3 स्मॉल स्क्वायर, और उसकी हाइट कितनी है? 2 small square, 2 small square, यानी मैं इधर एस लिख रहा हूं, उसका मतलब क्या हो गया? Small square. हमने QRS complex देखा तो उसका क्या हमने देखा कितना टाइम लगता है? Less than 3 small square, less than कितना? 3 स्मॉल स्क्वायर। ठीक है, हमने ST segment देखा कितना? लेस देन 2 और 3 स्मॉल स्क्वायर। ठीक है, PR interval कितना हुआ हमारा? 3 to 5 small square. PR interval कितना हुआ हमारा? 3 to 5 small square. ठीक है, और कुछ बात छूट रहा है क्या? हमने QT interval की बात नहीं, T wave हमारा ST segment 2 to 3 small square less than वो हो गया। फिर हमने QRS complex less than 3 small square, फिर PR interval 3 to 5 small square, फिर हमने इसकी हाइट 2.5 स्मॉल स्क्वायर और विड्थ कितनी 3 स्मॉल स्क्वायर्स, यानी हमने इधर सारे पॉइंट्स कवर कर लिए। PR interval किसे बोलते हैं हम? Starting of atrial depolarization to the start of ventricular repolarization को हम क्या बोलते हैं? PR interval. ठीक है, हमारा ECG कितनी स्पीड पे रिकॉर्ड होता है? 25 मिली सेकेंड पे हमारा ECG record होता है। ठीक है, अभी हम लोग ECG के थ्रू कैसे हार्ट रेट कैलकुलेट कर सकते हैं ये RR interval से, हम उसकी फॉर्मूला देखेंगे। ठीक है, for calculation the heart rate, the number of either small or large square between RR interval should be calculated first. The rate can be, हम लोग डायरेक्ट मेथड पे आते हैं, लार्ज स्क्वायर मेथड, यानी हार्ट रेट कैसे काउंट करते हैं, यानी आपके जो RR interval है वो फिक्स टाइम के बाद आ रहे हैं, तो हम लोग large square method या स्मॉल स्क्वायर मेथड यूज कर सकते हैं। अभी 1, 1, 2, 3 और 4, ठीक है, ये क्या है हमारे 4 स्क्वायर, हमें उसको 300 डिवाइडेड बाय 4 कर देना है। लार्ज स्क्वायर काउंट करना है हमें, यानी ये आर वेव से आर वेव के बीच में कितने 5 स्मॉल स्क्वायर लार्ज स्क्वायर है, तो 300 डिवाइडेड बाय 5, तो हमें कितनी 60 बीट पर मिनट मिल गई। अभी हमने 300 डिवाइडेड बाय 4 किया तो कितनी मिल गई हमें, 75 बीट्स पर मिनट्स मिल गई। अभी हम इसको 3 आर आर, ये इन दोनों के बीच में आर आर इंटरवल कितना है, 3 का है, तो हमें 300 डिवाइडेड बाय 3, तो 100 बीट्स पर मिनट मिल गई। अभी हम स्मॉल स्क्वायर की बात करें तो ये बहुत एक्यूरेट रहता है, ये इतना एक्यूरेट नहीं है, बट एग्जाम पर्पस में क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है लार्ज स्क्वायर मेथड। ठीक है, अभी आपको इसको क्या करना है, नंबर ऑफ स्मॉल स्क्वायर आपको काउंट करना है, 1 2 3 4 5 ऐसा आप काउंट करना है। और इस इधर भी 1 2 3 4 5, इधर कुछ 10 है, तो उसको टोटल यानी सॉरी ये पूरा ब्लू है तो टोटल 10 स्क्वायर है यहाँ से यहाँ के बीच में स्मॉल स्क्वायर, तो उसको आपको 1500 डिवाइडेड बाय 10 कर देना है, तो आपको आपकी बीट्स हार्ट बीट्स मिल जाती है। ठीक है, अभी आपकी जो हमारी नॉर्मल हार्ट बीट है तो वो कितनी है, 60 से 120 के बीच में हमारी नॉर्मल हार्ट बीट रहती है। जनरली डिपेंड एज से डिफर करता है, बट जो अभी जब हमारी हार्ट बीट लेस देन 60 हो जाती है तो तब हम उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, ब्रेडिकार्डिया। और जब भी हमारी हार्ट रेट 100 से ज्यादा बढ़ जाती है तो हम उसे क्या बोलते हैं, टेकीकार्डिया। यानी ब्रेडिकार्डिया मतलब स्लो हार्ट रेट, ट्रैकीकार्डिया मतलब हाई हार्ट रेट। अब जब हम एक और मेथड भी यूज करते हैं उसको हम आर वेव मेथड बोलते हैं। उसमें क्या होता है कि हमारे जो आर आर इंटरवल्स है वो फिक्स नहीं रहते, यानी वो चेंज होते रहते हैं, तब हम आर वेव मेथड यूज करते हैं। यानी आर इंटरवल, जो आर इंटरवल है जो हमारे, यानी ये एक आर है और ये आर है, उसका इंटरवल सेम है, तब हम ये स्मॉल स्क्वायर और लार्ज स्क्वायर मेथड यूज कर सकते हैं। But R R interval different होता है, तब हमें आर वेव मेथड यूज करनी पड़ती है। तो इसमें ऐसा रहता है कि आपको number of R waves count करनी होती है, कि क्या काउंट करना होता है, number of R waves count करनी होती है इन 10 सेकेंड्स। यानी सपोज 10 सेकेंड में मान लो मेरी 6 are wave I, 10 second में मेरी 6 are wave आई, तो मेरे को उसको 6 को मल्टीप्लाई कर देना है 6 से। यानी मेरी देखो मैं आपको लिख के समझा देता हूँ, 10 सेकेंड में मेरी नंबर ऑफ are waves मान लो 7 आई, 7 are waves आई मेरी 10 सेकेंड में, ठीक है। तो मेरे को क्या करना है, 7 मल्टीप्लाई बाय 6 करना है, तो मेरी हार्ट बीट कितनी हो गई, 42 बीट्स पर मिनट्स। मेरी हार्ट बीट कितनी हो गई, 6 into 2 45 beats पर 42 beats per minute. Supposing मेरी 9 are waves I, multiply by 6, तो वैसे आपको आंसर्स मिलता रहेगा, ठीक है। यानी जब आरआर इंटरवल कांस्टेंट नहीं होता तब हम आर वेव मेथड यूज करते हैं और उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं 6 से। कितना ड्यूरेशन लेते हैं, 10 सेकेंड का ड्यूरेशन लेते हैं, कितना, 10 सेकेंड का, ठीक है। हम अभी बात करेंगे 12 लीड EKG की। The conventional of 12 leads EKG, उसको हमने डिवाइड किया है 6 लिम्ब लीड्स में और 6 प्रीकॉर्डल लीड्स। तो हमारी लिम्ब लीड्स कौन सी है, lead 1, lead 2, AVL, AVR, AVF, RA, LA, RL, LL। यानी RA मतलब राइट साइड पे, लेफ्ट यानी right arm, left arm, shoulder पे, RL यानी राइट लेग, लेफ्ट लेग, ठीक है। ऐसी हमारी लिम्ब लीड्स कितनी है, lead 1, 2, 3, AVL, AVR, AVF, RA, LA, RL and LL। The limb and उसको हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं बाय, यानी सबके अलग अलग कलर्स होते हैं तो उसके हम फाइंड आउट कर सकते हैं। और प्रीकॉर्डल लीड्स क्या है, V1 to V6, वो जो उसे हम चेस्ट लीड भी कह सकते हैं क्योंकि ये जनरली चेस्ट पे हम लगाते हैं। लिम्ब लीड नाम ही सजेस्ट करता है हम लिम्स पे लगाते हैं। प्रीकॉर्डल लीड्स यानी प्री यानी हार्ट, यानी हार्ट पे लगाते हैं। यानी मैंने ऐसे याद किया है कि हम ECG क्यों रिकॉर्ड करते हैं, हार्ट का वो शो, हार्ट का फंक्शन शो होने के लिए। तो हमें पहले क्या लगाना चाहिए हार्ट के लिए, यानी मैंने ऐसे लर्न किया है, आप अपने हिसाब से लर्न कर सकते हो। प्रीकॉर्डल लीड्स को क्या बोलते हैं, V1 to V6, उसको हम क्या बोलते हैं, चेस्ट लीड भी बोल सकते हैं। अभी हम इसके प्लेसमेंट की बात करते हैं तो V1 is placed on right hand side of sternal of fourth intercostal space. ICS यानी intercostal space, यानी ये जो sternum की edge पे हम लगाते हैं V1 और उसके अपोजिट ही हम कौन सी लीड लगाते हैं, V2। ये हमारी राइट साइड पे लगाई हमने, ये कहा लेफ्ट साइड पे लगाई, ठीक है। अभी हम लोग V3 को लगाने से पहले V4 put करते हैं। ये हमारा क्या है, क्लेविकल है, तो इसका मिड देख के हम अप्रोक्स यानी फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे हम लोग V4 लगाते हैं, यानी V4 lead रखते हैं। और इन दो V2 और V4 के बीच में यानी इन दोनों का मिड पॉइंट V2 और V4 का मिड पॉइंट की जो जगह आती है उधर हम क्या लगाते हैं, V3 लगाते हैं। ऐसे ही हम V6 करते हैं, यानी V6 का हम लोग एक्सिलरी लाइन देखते हैं और उधर V6 को रखते हैं। और V4 से V6 की जो मिड पॉइंट होता है V4 से V6 का, उधर हम V5 lead रखते हैं, ठीक है। V1 is placed on to the right sternal border, fourth intercostal space पे रखते हैं। V2 कहाँ रखते हैं, लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे, वो भी कौन से, फोर्थ इंटरकॉस्टल पे। और फिर हम लोग क्या रखते हैं, V4 रखते हैं mid clavicular. V4 is placed at fifth intercostal space in the mid clavicular. V4 is placed before V3, यानी पहले हम V4 रख देते हैं फिर V3 रखते हैं, ठीक है। V6 रखते हैं हम किधर रखते हैं, मिड एक्सिलरी लाइन पे रखते हैं हम V6, और उसका V4 को और V6 का V4 और V6 का मिड पॉइंट पे हम क्या रख देते हैं, V5 रख देते हैं। हम लोग एक चीज नोटिस करना, V4 से V6 line हमारी क्या है, हॉरिजॉन्टली हम लोग रखते हैं, ठीक है। अभी हम लोग क्या कैसे रखते हैं, क्या कहाँ वेंट्रिकुलर रीजन में लाई करता है उसकी बात करते हैं। यानी आप ये चीज देख सकते हो V3 से V6 सारे फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में रखे हैं हमने, ठीक है। और सारे क्या है, लेफ्ट साइड में। एक्सेप्शन क्या है, सिर्फ V1, वो कहाँ है, राइट हैंड साइड पे। बाकी सारे ही कहाँ है, लेफ्ट हैंड साइड पे। और V1 कहाँ है हमारा, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे। और V2 भी कहाँ है, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे, ठीक है। हम लोग V1 V2 कहाँ रखते हैं, स्टर्नम के बाजू में रखते हैं, तो हम क्या बोलते हैं इसको, एंटीरियर सेप्टल Septal. V3 V4 क्या है हमारा? एपेक्स रीजन पे हार्ट के हम लोग रखते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? Antero apical. और ये हमारी बॉडी के लेटरल साइड पे आ गया तो हम उसको क्या बोलते हैं? Antero lateral. यानी हम लोग फ्रंट में रख रहे हैं इसलिए एंटेरो वर्ड हम लोग यूज करते हैं। अभी इंफीरियर की बात करें तो इंफीरियर पे हमारी कौन सी कौन सी लीड आएगी? लीड 2, लीड 3 और AVF। Inferior यानी टुवर्ड्स the हमारे लोअर लेग्स, यानी अवे, यानी हमारे नीचे की साइड को हम लोग एनाटॉमी पोजीशन में क्या बोलते हैं? इंफीरियर बोलते हैं, हेड से नीचे आना। लेटरल पे हमारा क्या आएगा? ऑफ कोर्स आपको पता है V5 V6 तो आएगा ही, क्योंकि वो हमारी बॉडी में लेटरल है। हम लीड 1, AVL और AVR भी कहाँ होता है? लेटरल पोजीशन पे। एंटीरियर पे हमारा क्या आएगा? V3 और V4 Leeds हम रखते हैं, और सेप्टल पे हम क्या रखते हैं? V1 और V2। आप ऐसे याद कर सकते हो, स्टर्नम का S और सेप्टल का S, V1 V2। Anterior पे क्या आता है? फिर हम लोग एपेक्स ऑफ the heart पे रखते हैं तो हमारा V3 V4 हो गया। लेटरल पे क्या होता है हमारा? V5 V6, 1 और AVL AVR, ठीक है। और आप इंफीरियर में याद रख लो लीड 2, लीड 3 और AVF, ठीक है। एक्सिस डेविएशन की बात करते हैं अभी। एक्सिस डेविएशन में क्या होता है कि जो हमारा नेट डायरेक्शन होता है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी का ड्यूरिंग डीपोलराइजेशन ऑफ हार्ट, वो जनरली डाउनवर्ड होता है और स्लाइटली लेफ्ट होता है। यानी जब भी हमारा वेंट्रिकुलर का डीपोलराइजेशन होता है तब हम उसकी नेट एक्टिविटी निकालते हैं तो वो कहाँ होती है? डाउनवर्ड साइड और टूवर्ड the left side होती है। अभी हमारी हार्ट में कब जब कुछ वेंट्रिकुलर्स के मसल्स थिक हो जाते हैं या ऐसा कुछ होता है तो राइट वेंट्रिकुलर हाइपोट्रॉफी होती है, तो उसमें क्या होता है कि हमारी जो नॉर्मल जो नेट इलेक्ट्रिक एक्टिविटी है वेंट्रिकुलर की डीपोलराइजेशन की, वो कहाँ शिफ्ट हो गई? राइट साइड हो गई। जब भी हमारे लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी होगी तब क्या होगा, वो तो हमारी जो नेट इलेक्ट्रिकल यानी वेंट्रिकुलर की जो डीपोलराइजेशन की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है वो कहाँ हो गई? लेफ्ट साइड शिफ्ट हो गई, ठीक है। ये हम लोग कैसे निकाल सकते हैं? By determining the 6 limb lead, AVL, AVR, AVF, 1, 2 और 3। हम ये 6 लीड की हेल्प से हम पता कर सकते हैं कि हमारे हार्ट में जो डीपोलराइजेशन में कुछ दिक्कत है या नहीं है। तो वो हम इसके लिए हमने कन्वेंशन बाहर निकाला है कि इसको हम क्या बोलते हैं, जब हमारा माइनस, ये हमारा जो सर्कल है ये हमारा +30, तो ये -30, ये 0 तो 180, ठीक है। तो 90 से 180 के आने के बीच में 150 एंगल पे हम लोग जनरली AVR lead put होते ही है। तो हमारे इन बिटवीन 90 से 180 का जो हमारा जो एवरेज शो होता है लीड का इन केस, तो हम उसको क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम एक्सिस डेविएशन बोलते हैं। हम उसको क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम एक्सिस डेविएशन। अभी जब हमारी राइट हाइपरट्रॉफी होती है तो उसमें क्या होता है, +90 से 180 के बीच में जो आता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, RAD को राइट एक्सिस डेविएशन। हमारा जब सब कुछ नॉर्मल होता है वो downward towards the left move होता है तो वो क्या होता है हमारा -30 से +90 हमारा क्या है, नॉर्मल एक्सिस डेविएशन। और -90 से -30 क्या है हमारा लेफ्ट एक्सिस डेविएशन। तो हम -30 पे क्या रखते हैं, AVL, -150 पे क्या हम रखते हैं, AVR, ठीक है। और AVF हम किधर रखते हैं, +90 पे, +60 पे हमारी लीड 2, +120 पे हमारी लीड 3 रखते हैं। अभी ये हम पॉजिटिव डिफ्लेक्शन, इक्विफेसिक, नेगेटिव, ये क्या है, ये हमारा ऐसा है कि इलेक्ट्रोड टुवर्ड्स the depolarisation होगा तो हमारा वेंट्रिकुलर क्या ECG में क्या आएगा, पॉजिटिव डिफ्लेक्शन। जब भी दोनों करंट और डीपोलराइजेशन दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं और फॉर्म कर रहे हैं 90 डिग्री, यानी परपेंडिकुलर फॉर्म कर रहे हैं, यानी R equal to S हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इक्विफिजिक्स। और जब भी हमारा डीपोलराइजेशन और इलेक्ट्रोड का डीपोलराइजेशन और इलेक्ट्रोड का मूवमेंट दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होता है तो हमारा QRS complex कहाँ रिकॉर्ड होता है, नेगेटिव में। तो आप सिंपली हमने प्रिंसिपल ऑफ ECG में पढ़ा था वैसे कि if the current move, if electrode move towards it, means negative से पॉजिटिव जा रहा है तो वो पॉजिटिव डिफ्लेक्शन, और पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहा है तो नेगेटिव डिफ्लेक्शन। ठीक है, अभी तक हमने ये किया है। तो लीड वन हमारी पॉजिटिव है, लीड वन हमारी क्या है, पॉजिटिव है। तो ये हमने कैसे निकालते हैं वो ये सारे पिक्चर डायग्राम वही है। तो लीड वन हमारी क्या है, पॉजिटिव, तो QRS complex हमारा राइट हैंड साइड क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, और लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगा हमारा QRS complex negative. If lead one positive तो राइट हैंड साइड पे शेड कर दो। या हमारा AVF क्या है वो भी पॉजिटिव है, तो QRS complex जो नीचे होगा वो पॉजिटिव होगा, ऊपर होगा वो नेगेटिव होगा। अब इन दोनों को मिला दिया तो उनका एवरेज करंट कितना है, तो इस साइड आया तो इस साइड हमारा नॉर्मल, तो हमारा -30 से +90 क्या है, नॉर्मल एक्सिस डेविएशन। तो ये हमारा क्या है, हेल्दी हार्ट है। अभी हमारा QRS complex क्या है, नेगेटिव है, और ये क्या है, पॉजिटिव है। तो अभी दोनों को मिला दिया तो हमारा क्या शो हो रहा है, राइट एक्सिस डेविएशन शो हो रहा है। राइट एक्सिस डेविएशन कहाँ से कहाँ तक होता है, 180 से +90 तक हमारा क्या होता है, राइट एक्सिस डेविएशन होता है। ठीक है, अभी ये लीड वन है तो वो क्या है, पॉजिटिव है, तो इधर शेड कर दिया। ये लीड टू AVF lead क्या है, नेगेटिव है, तो इन दोनों का हमने देखा तो क्या हो गया, और लेफ्ट एक्सिस डेविएशन हो गया। ठीक है, लेफ्ट एक्सिस डेविएशन यानी आप बोल सकते हो आपके लेफ्ट वेंट्रिकल्स के वेंट्रिकल्स में कुछ दिक्कत है। राइट एक्सिस डेविएशन यानी आपके राइट वेंट्रिकल्स में कुछ दिक्कत है। इसका मतलब सिंपल ये हो गया। ये एग्जाम के लिए आप ये टेबल लर्न करके चले जाओगे तो आप एग्जाम में ये एक्सिस के डेविएशंस के रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अभी इधर हमने तीन लीड लगा दी है, लीड वन, लीड टू और AVF। अभी लीड वन हमारा जो पॉजिटिव होगा वो सेम राइट हैंड साइड पे होगा। लीड टू में हम लोग डायगनली ले रहे हैं, -30 से 150 ले रहे हैं, डायगनली हम लोग ले रहे हैं। तो इस साइड का हमारा QRS complex क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इस साइड का क्या होगा, नेगेटिव होगा। और AVF का तो आपको पता ही है, ऊपर नेगेटिव नीचे, सॉरी ऊपर नेगेटिव नीचे पॉजिटिव। तो इस सब का मिला के हमने निकाला तो क्या है, नॉर्मल एक्सिस डेविएशन आया।
हमने लीड 1 की बात की, क्या है हमारा लीड 1 नेगेटिव है, QRS complex क्या है, पॉजिटिव है। लीड 2 हमारी क्या है, इक्विफेजिक है, यानी 90 डिग्री पे जा रहे हैं, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन और इलेक्ट्रोड का जो दोनों का मूवमेंट है वो दोनों परपेंडिकुलर हो रहे हैं, तो यानी इक्विफेजिक है, तो यानी ना पॉजिटिव होगा ना नेगेटिव होगा, जीरो होगा। और AVF क्या है हमारा नेगेटिव, तो अपर साइड में आएगा, तो हमारा क्या हो गया, लेफ्ट एक्सिस डेविएशन हो गया। इसका हम most probably left axis deviation ही बोलेंगे। मेरे को नॉर्मल एक्सिस डेविएशन की पॉसिबिलिटी भी लग रही है, बट नॉर्मल एक्सिस डेविएशन नहीं होगा, पिक्चर इतना क्लियर नहीं है इसी वजह से। ठीक है, QRS complex lead 1 हमारी QRS क्या है, पॉजिटिव, तो राइट हैंड साइड होगा। लीड 2 क्या है हमारी, नेगेटिव है, तो वो अपर साइड पे होगा। और AVF हमारा क्या है, नेगेटिव है, तो भी कहाँ होगा, अपर साइड पे, तो हमारा लेफ्ट एक्सिस डेविएशन होगा। ठीक है, ये पिक्चर थोड़ा क्लियर है, बट ये पिक्चर इतना क्लियर नहीं है। ठीक है, तो हमने ये एक्सिस डेविएशन की बात कर ली, बट ये एक्सिस डेविएशन में आपको एग्जाम पर्पस के लिए जाना है तो क्वेश्चंस ये लर्न कर लो, भले वो लीड 1 लीड 2 और AVF है या इधर सिर्फ लीड 1 और AVF लिखा है, बट आप इधर से भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, ये टेबल पूरा आपको बाय हार्ट लर्न कर लो। ठीक है, ये आपको कंसेप्ट तो पता होना चाहिए, बट आप टेबल भी अच्छे से कर लो। बस ये आप याद रखना, हम लोग एक्सिस डेविएशन वेंट्रिकुलर के डीपोलराइजेशन के पर्सपेक्टिव में करते हैं, और वो हमारा कहाँ होता है, हार्ट का डाउनवर्ड और स्लाइटली टूवर्ड्स the left, ऐसा कुछ दिखता है एक्सिस डेविएशन। ठीक है।